नमस्कार किसान भाइयों, tractor junction का आज का वीडियो बेहद ही खास होने वाला है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दो हज़ार बाईस की पहली छमाही में ट्रैक्टर बाजार में किसने मारी बाजी और कौन रह गया पीछे, किसने बेचे सबसे ज्यादा ट्रैक्टर और किसकी हुई चांदी, दो हज़ार बाईस की गर्मी में किसकी मनी दिवाली और कौन हुआ दुखी। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं साल दो हज़ार बाईस के पहले छह महीने में कुल कितने ट्रैक्टर बेचे गए हैं। जनवरी से जून महीने के दौरान घरेलू बाजार में कुल चार लाख तैंतालीस हजार एक सौ अठहत्तर ट्रैक्टर बेचे गए हैं, जबकि पिछले साल दो हज़ार इक्कीस के शुरुआती छह महीनों में चार लाख अड़सठ हजार पाँच सौ अड़तीस ट्रैक्टर बेचे गए थे। मतलब पिछले साल से इस साल कुल पच्चीस हजार तीन सौ साठ ट्रैक्टर कम बिके हैं। दो हज़ार बाईस में जून महीना इस इंडस्ट्री के लिए सबसे बड़ा रहा है। इस महीने में सबसे ज्यादा चौरानवे हजार चार सौ सतहत्तर ट्रैक्टर बेचे गए हैं। हालांकि जून दो हज़ार इक्कीस की तुलना में कंपनियों को नुकसान ही हुआ है। बिक्री का यह आंकड़ा पिछले साल की तुलना में चौदह पॉइंट चार प्रतिशत कम है। जून दो हज़ार इक्कीस में एक लाख दस हजार तीन सौ पिचानवे ट्रैक्टर बेचे गए थे। अब बात करते हैं कंपनियों की सेल्स रिपोर्ट के बारे में। इस कड़ी में सबसे पहले बात करते हैं वी एस टी की। इस कंपनी ने mini tractor रेंज में अच्छा मुकाम हासिल किया हुआ है। वर्ष दो हज़ार बाईस के पहले छह महीनों की सेल्स रिपोर्ट में वी एस टी ने दसवें नंबर पर कब्जा किया है। वी एस टी ने इन छह महीनों के दौरान कुल पच्चीस सौ सत्तावन ट्रैक्टर बेचे हैं, जबकि वी एस टी ने दो हज़ार इक्कीस के इन छह महीनों में तीन हजार तीन सौ छियासठ ट्रैक्टर बेचे थे। इनकी बिक्री में गिरावट है, यानी यहाँ तो भैया उत्पादक पक्का टेंशन में होंगे। नवे नंबर पर है प्रीत ट्रैक्टर। जनवरी से जून दो हज़ार बाईस के दौरान प्रीत ने तीन हजार चार सौ बयालीस ट्रैक्टर बेचे हैं, जबकि पिछले साल दो हज़ार इक्कीस में इसी अवधि में प्रीत ने चार हजार दो सौ उनचास ट्रैक्टर बेचे थे। मतलब पिछले साल के मुकाबले प्रीत की भी सेल कम हुई है। कंपनी ने चालू वर्ष के मार्च महीने में सबसे ज्यादा सात सौ पिचहत्तर ट्रैक्टर बेचे हैं। प्रीत अपने शानदार फीचर्स के साथ किफायती ट्रैक्टर बनाकर किसानों के बीच काफी लोकप्रिय हो रही है। तो हम तो बस यही उम्मीद करेंगे कि अगली छमाही इनके लिए अच्छी हो। अगला नंबर है इंडो फार्म का। यह कंपनी भारतीय किसानों के लिए किफायती कीमत पर बेहतरीन ट्रैक्टर बनाती है। साल दो हज़ार बाईस के पहले छह महीनों में इंडो फार्म ने पैंतीस सौ सत्तर ट्रैक्टर बेचकर आठवां स्थान प्राप्त किया है, जबकि इंडो फार्म ने साल दो हज़ार इक्कीस के पहले छह महीनों के दौरान तीन हजार एक सौ बाईस ट्रैक्टर बेचे थे। वाह भाई वाह, साल दो हज़ार बाईस इंडो फार्म के लिए तो मुनाफा लेकर आया है। कंपनी ने पिछले साल के मुकाबले चार सौ अड़तालीस ट्रैक्टर ज्यादा बेचे हैं। सातवें पायदान पर ग्यारह हजार पाँच सौ तैंतीस ट्रैक्टर बेचकर कुबोटा ने कब्जा किया है, जबकि कुबोटा ने दो हज़ार इक्कीस की पहली छमाही के दौरान नौ हजार सात सौ पचास ट्रैक्टर बेचे थे। याद है हमने ऊपर कहा था कि किसकी हुई चांदी, तो वो यही है। इस साल दो हज़ार बाईस में तो कुबोटा की चांदी ही चांदी हुई है।
जापानी तकनीक के साथ ट्रैक्टर पेश कर कुबोटा भारतीय किसानों का भरोसा जीत रही है। छठे नंबर पर है देश की विश्वसनीय और बड़ी कंपनी न्यू हॉलैंड। हर श्रेणी के ट्रैक्टरों के साथ ही कृषि उपकरणों के लिए न्यू हॉलैंड खूब पसंद की जाती है, लेकिन फिर भी दो हज़ार बाईस में इनकी सेल में गिरावट आई है। इस साल पहली छमाही में न्यू हॉलैंड ने सोलह हज़ार नौ सौ चालीस ट्रैक्टर बेचे हैं, जबकि दो हज़ार इक्कीस की पहली छमाही के दौरान सत्रह हज़ार तीन सौ तैंतालीस ट्रैक्टर बेचे थे। हम तो बस यही कहेंगे कि किसान भाइयों का भरोसा आप पर यूं ही बना रहे और उत्तम कोटि के ट्रैक्टर हमको देखने को मिलते रहें। अपनी श्रेष्ठ तकनीक और शानदार प्रदर्शन के दम पर john deere tractor ने ट्रैक्टर बिक्री में पांचवा स्थान हासिल किया है। जॉन डियर ने साल दो हज़ार बाईस की पहली छमाही के दौरान कुल उनतालीस हजार इक्यावन ट्रैक्टर बेचे हैं। कंपनी ने जून में सबसे ज्यादा आठ हजार छत्तीस ट्रैक्टर बेचे हैं। हालांकि जॉन डियर ने पिछले साल इसी दौरान बयालीस हजार तीन सौ उनासी ट्रैक्टर बेचे थे। जॉन डियर की बिक्री में भी गिरावट दर्ज की गई है। हमारी आपसे बहुत ऊंची उम्मीदें हैं, तो बस अच्छी तकनीक वाले ट्रैक्टर बनाते रहिए। दो हज़ार बाईस एस्कॉर्ट्स ग्रुप के लिए अब तक ज्यादा अच्छा नहीं रहा है। पहली छमाही में कंपनी अपने तीनों brand farm track, power track और डिजी ट्रैक को मिलाकर कुल चौवालीस हजार आठ सौ अस्सी ट्रैक्टर बेचकर ट्रैक्टर बिक्री में चौथे स्थान पर है। एस्कॉर्ट्स ने बिक्री में पिछले साल के मुकाबले गिरावट दर्ज की है। कंपनी ने साल दो हज़ार इक्कीस में इसी अवधि के दौरान पचपन हजार चार सौ तीस ट्रैक्टर बेचे थे। भारत सहित दुनिया के दूसरे देशों में तेजी से बढ़ रही कंपनी सोनालिका ने साल दो हज़ार बाईस की पहली छमाही की ट्रैक्टर बिक्री में तीसरा स्थान प्राप्त किया है। सोनालिका ने इस अवधि के दौरान बावन हजार पाँच सौ सैंतीस ट्रैक्टर बेचे हैं। सबसे ज्यादा ट्रैक्टर जून महीने में बेचे गए हैं, जिनकी संख्या ग्यारह हजार तीन सौ सत्रह रही है। दूसरी कंपनियों की तरह सोनालिका ने भी पिछले साल की तुलना में कम ट्रैक्टर बेचे हैं। सोनालिका ने दो हज़ार इक्कीस की पहली छमाही में पचपन हजार आठ सौ तिरपन ट्रैक्टर बेचे थे। ट्रैक्टर बिक्री में टैफे ग्रुप ने दूसरा स्थान प्राप्त किया है। टैफे ने साल दो हज़ार बाईस के पहले छह महीनों के दौरान अस्सी हजार छह सौ पिचासी ट्रैक्टर बेचे हैं। सबसे ज्यादा सत्रह हजार आठ सौ आठ ट्रैक्टर जून में बेचे गए हैं। टैफे ग्रुप की इस बिक्री में मैसी फर्ग्यूसन और आयशर दोनों कंपनियों की बिक्री शामिल है। वैसे तो ये दोनों ट्रैक्टर किसानों के बीच बहुत अधिक लोकप्रिय हैं, लेकिन फिर भी टैफे ने अन्य कंपनियों की तरह पिछले साल के मुकाबले इस साल अब तक कम ट्रैक्टर बेचे हैं। टैफे ने साल दो हज़ार इक्कीस की पहली छमाही में चौरासी हजार एक सौ तीस ट्रैक्टर बेचे थे। हमारी तो बस यही राय है, मुकाबला बहुत कड़ा है, तो अगली छमाही के लिए तैयार हो जाइए। दोस्तों, बाकी सब तो हो गए, अब नंबर एक पर कौन है जो बना हुआ है ट्रैक्टर बिक्री में सरताज? कोई गैस?
जी हाँ, बिल्कुल सही पकड़े हैं। हर साल की तरह साल दो हज़ार बाईस की पहली छमाही में सबसे ज्यादा ट्रैक्टर बेचकर Mahindra and Mahindra number one पर काबिज हुई है। देश की शान, अन्नदाताओं की जान, महिंद्रा सभी श्रेणी के किसानों के लिए ट्रैक्टर बनाती है और भारत व विश्व की सबसे बड़ी कंपनी है। महिंद्रा ने इस साल अभी तक एक लाख इक्यासी हजार पाँच सौ सड़सठ ट्रैक्टर बेचे हैं। कंपनी ने जून में सबसे ज्यादा उनतालीस हजार आठ सौ पच्चीस ट्रैक्टर बेचे हैं। हालांकि महिंद्रा ने भी पिछले साल के मुकाबले कम ट्रैक्टर बेचे हैं। दो हज़ार इक्कीस की पहली छमाही में महिंद्रा ने एक लाख छियासी हजार तीन सौ सत्तानवे ट्रैक्टर बेचे थे। यहाँ आपको बता दें कि महिंद्रा की इस बिक्री में महिंद्रा और स्वराज दोनों ट्रैक्टर शामिल हैं। तो किसान भाइयों, आपको यह जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट करके जरूर बताएं। आपके पास इनमें से कौन सी कंपनी का ट्रैक्टर है उसके बारे में भी कमेंट करके बताएं। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे वाले बटन को जरूर दबाएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। tractorjunction के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद।